चाल चक्र में आज बात करेंगे सूर्य की मकर संक्रांति के बारे में। सूर्य की मकर संक्रांति का मामला क्या है, बात करेंगे सूर्य और शनि का इस पर्व से, इस त्योहार से क्या संबंध है, और मकर संक्रांति पर कौन से खास और विशेष उपाय हमें जरूर करने चाहिए। सबसे पहला सवाल यह है कि संक्रांति होती क्या है और उसमें भी मकर संक्रांति क्या है। देखिए, सूर्य का किसी विशेष राशि पर जाना संक्रांति कहलाता है। जब सूर्य किसी खास राशि में भ्रमण करते हैं तो इसको संक्रांति कहते हैं। जैसे मेष राशि में जाएंगे तो मेष संक्रांति होगी, वृष में जाएंगे तो वृष संक्रांति होगी। इसी तरह से जब मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो इसको कहा जाता है मकर संक्रांति। अगर हम देखें तो सूर्य लगभग एक महीने तक एक राशि में रहते हैं, इसलिए हर महीने में राशि का परिवर्तन करते हैं और कुल मिला के बारह राशियां हैं तो वर्ष में बारह संक्रांतियां होती हैं। लेकिन इन तमाम संक्रांतियों में दो संक्रांतियां सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, महत्वपूर्ण हैं। एक है मकर संक्रांति और एक है कर्क संक्रांति। मकर संक्रांति यानी जब सूर्य मकर राशि में जाते हैं और कर्क संक्रांति यानी सूर्य जब कर्क राशि में जाते हैं। सूर्य जब मकर संक्रांति में मकर राशि में जाते हैं तो इसको मकर संक्रांति कहा जाता है। और अगर आप मौसम को देखें, वातावरण को समझें, तो मकर संक्रांति से अग्नि तत्व की शुरुआत होती है। ये जो सूर्य दसवें नंबर की राशि में जाते हैं जनवरी में, तकरीबन चौदह पंद्रह जनवरी के आसपास का वक्त होता है, ये जो समय होता है, इस समय अग्नि तत्व की शुरुआत होती है। मौसम में धीरे धीरे गर्मी आनी शुरू हो जाती है। और ये जो कर्क संक्रांति है जो तकरीबन जुलाई में आती है, इस संक्रांति से जल तत्व की शुरुआत होती है। यानी यहाँ से वर्षा भी आती है, धीरे धीरे सर्दियां भी शुरू हो जाती हैं। तो जुलाई से जल संक्रांति और जनवरी से मकर संक्रांति यानी अग्नि तत्व की संक्रांति की शुरुआत होती है। इस समय सूर्य उत्तरायण होता है। सूर्य के पास दो अयन हैं, उत्तरी अयन और दक्षिणी अयन। तो सूर्य जुलाई के बाद दक्षिणायन हो जाते हैं, दक्षिणी अयन में चले जाते हैं, जिसको आप कहते हैं कि ये दैत्यों का समय है।
और जब सूर्य जनवरी के मध्य में उत्तरायण में जाते हैं, उत्तरायण होते हैं, तो इसको कहते हैं ये देवताओं का समय है। तो मकर संक्रांति से सूर्य उत्तरायण होते हैं, इसको बेहद शुभ माना जाता है। इसलिए ऐसा माना जाता है कि इस समय अगर आप मंत्र का जप करें, पवित्र नदियों में स्नान करें, दान करें, तो इसका फल अनंत गुना मात्रा में प्राप्त होता है। इस बार मकर संक्रांति 15 जनवरी को मनाना ज्यादा बेहतर होगा। अब आपके मन में यह प्रश्न होगा कि 15 जनवरी को क्यों, 14 को क्यों नहीं? देखिए, ऐसा नहीं है कि हम अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से अपने पर्व और त्योहार मनाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम मनाते हैं अपने पंचांगों के हिसाब से, अपने पंचांगों की परंपरा के हिसाब से। तो सूर्य जब मकर राशि में प्रवेश करेंगे तभी तो मकर संक्रांति होगी, और सूर्य प्रवेश करेंगे 14 तारीख को शाम को तकरीबन सात बजकर तिरपन मिनट पर मकर राशि में। इसीलिए सुबह की अगर बात करें तो 14 तारीख की सुबह को सूर्य धनु राशि में होंगे, इसलिए 14 तारीख को दिन में आप मकर संक्रांति नहीं मना सकते। अगर हम 15 तारीख को देखें तो 15 तारीख को जब सूर्योदय होगा, उदया तिथि होगी, तो उस समय सूर्य मकर राशि में होंगे, इसलिए 15 जनवरी को मकर संक्रांति मनाना ज्यादा सही है। हाँ, जो लोग स्नान करना चाहते हैं, संक्रांति के 6 घंटे पहले पुण्यकाल लग जाता है। संक्रांति 7:53 की है तो तकरीबन एक बजकर तिरपन मिनट के बाद आप पवित्र नदियों में स्नान आदि कर सकते हैं। लेकिन जहां तक दान का सवाल है, जहां तक खिचड़ी खाने का सवाल है, इन सब चीजों के लिए 15 जनवरी को मकर संक्रांति मनाई जाएगी। क्लियर हो गया? अब दूसरी बात यह है कि मकर संक्रांति का ज्योतिष से क्या संबंध है। वैसे तो हमारी हर परंपरा, हमारा हर त्योहार का जो मामला है वो सूर्य और चंद्रमा के रिश्तों पर निर्भर करता है और पूरा पूरा ज्योतिष भी सूर्य और चंद्रमा पर निर्भर करता है, इसलिए मकर संक्रांति भी ज्योतिष पर निर्भर करती है। सूर्य और शनि का संबंध इस पर्व से होने की वजह से यह काफी महत्वपूर्ण पर्व माना जाता है। सूर्य और शनि दो बड़े इंपॉर्टेंट प्लेनेट, हालांकि अपोजिट हैं, दोनों विपरीत ग्रह हैं। सूर्य माने दिन, शनि माने रात। तो सूर्य और शनि का संबंध चूंकि मकर संक्रांति से होता है, इसलिए यह पर्व काफी महत्वपूर्ण है। ऐसा कहा जाता है कि इसी त्योहार पर सूर्य अपने पुत्र शनि से मिलने के लिए आते हैं, क्योंकि सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं और मकर राशि जो है वो शनि की राशि है।
तकरीबन अगर हम देखें तो ब्रह्मांड में शुक्र अस्त होता है मकर संक्रांति के पहले तक या उसके आसपास के समय तक, और जब मकर संक्रांति आती है तो उसके बाद ही शुक्र का उदय भी होता है, शुक्र राइज कर जाता है। इसीलिए यहां से शुभ कार्यों की शुरुआत भी होती है। सूर्य जब तक धनु राशि में होता है तब तक शुभ कार्य करना मना होता है। अब मान लिया कि आपकी कुंडली में सूर्य की या शनि की स्थिति खराब है, सूर्य गड़बड़ है या शनि गड़बड़ है, तो ऐसी दशा में इस पर्व पर विशेष तरह की पूजा करके आप उसको ठीक कर सकते हैं। साल का बेहद अहम मौका है, बेहद महत्वपूर्ण समय है जब आप सूर्य और शनि की पूजा करके इस पर्व पर सूर्य और शनि की मुश्किलों को दूर कर सकते हैं। जिन घरों में, परिवारों में रोग है, बीमारियां हैं, कलह कलेश बहुत है, अशांति बहुत है, वहां पर रसोई घर में ग्रहों की पूजा की जाती है नवान्न से। इस समय नए अनाज भी आते हैं ना, तो नए अनाज से नवग्रहों की पूजा की जाती है मकर संक्रांति के अवसर पर, और लाभ लिया जाता है अपने पारिवारिक सुख शांति के लिए, परिवार की समृद्धि के लिए। तो मकर संक्रांति, दो बातें आपने जानी कि मकर संक्रांति इस बार तकनीकी कारणों से 15 तारीख को है, और मकर संक्रांति सूर्य और शनि दोनों की कृपा प्राप्त करने का पर्व है। अब ये समझते हैं कि सामान्य रूप से एक आम आदमी को, एक सामान्य आदमी को मकर संक्रांति पर क्या करना चाहिए, क्या करेंगे मकर संक्रांति पर। देखिए, पहली होरा में स्नान करिएगा। सूर्योदय के बाद जो पहला घंटा होता है उसको पहली होरा कहते हैं, और चूंकि सोमवार का मंगलवार का मामला होगा तो मंगल की होरा होगी, इसलिए पहली होरा में सूर्योदय के एक घंटे के अंदर अगर आप नहा लें तो बहुत अच्छा है, नहीं तो कम से कम 8 बजे के अंदर तो नहा ही लें। इसके बाद सूर्य को सादा जल अर्घ में दें, सूर्य को सादा जल अर्पित करें। श्रीमद् भागवत के एक अध्याय का पाठ करें। श्रीमद् भागवत यानी जिसमें भगवान कृष्ण की लीलाएं लिखी हुई हैं, इस पुस्तक के एक अध्याय का पाठ करें या गीता का पाठ करें। और अगर पूरी गीता का पाठ नहीं कर पाते तो गीता के 11वें अध्याय का पाठ करें। नए अनाज का, खासतौर से चावल का, दाल का, कंबल यानी मोटे कपड़े का और शुद्ध घी का, देसी घी का दान किसी निर्धन व्यक्ति को आपको जरूर कल के दिन देना चाहिए। भोजन में नए अन्न की खिचड़ी बनाइए, नए चावल, नए दाल के अनाज की खिचड़ी बनाएं तो बहुत सुंदर होगा।
और भोजन बन जाने के बाद, खिचड़ी जब बन जाए तो उसमें प्याज, लहसुन आदि का इस्तेमाल ना करें, सात्विक भोजन बनाएं। पहले भोजन भगवान को समर्पित करें, क्योंकि संक्रांति पर आपको भगवान की कृपा चाहिए। तो भोजन बना करके पहले भगवान को समर्पित करें, इसके बाद इसको प्रसाद रूप में ग्रहण करें तो आपके लिए बहुत सुंदर होगा। अब जैसा आपको बताया कि मकर संक्रांति पर दो ग्रहों का वरदान मिल सकता है, दो ग्रहों से आपको लाभ मिल सकता है। तो सूर्य से लाभ पाने के लिए क्या करना चाहिए? देखिए, लाल फूल और अक्षत डाल करके सूर्य को अर्घ दीजिए। जल में लाल फूल डालिए, थोड़ा सा अक्षत डालिए और इसके बाद सूर्य भगवान को जल अर्पित कीजिए। और इसके बाद जल देने के बाद सूर्य के बीज मंत्र का 108 बार जप कीजिए। मंत्र होगा ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं सह सूर्याय नमः। इस मंत्र का 108 बार जप कीजिए। लाल वस्त्र, तांबे के बर्तन और गेहूं का दान कीजिए किसी निर्धन व्यक्ति को मकर संक्रांति पर। और दिन में ही जो खिचड़ी आपको खानी है वो खा लीजिए, शाम के समय में अन्न का सेवन मत कीजिएगा। अगर कल के दिन आप ऐसा करते हैं, सूर्य देव से प्रार्थना करते हैं, तो आपकी कुंडली का जो बिगड़ा हुआ सूर्य है या जो कुंडली का खराब सूर्य है वो निश्चित रूप से बेहतर होगा और निश्चित रूप से सूर्य की वजह से इसके परिणाम आपके लिए शुभ होंगे। सूर्य की कृपा आपको प्राप्त होगी। सूर्य से ज्यादा लोग डरे रहते हैं शनि की वजह से, लेकिन शनि को भी आप अपने नियंत्रण में ला सकते हैं। मकर संक्रांति पर पूजा उपासना करके आप शनि को भी बेहतर कर सकते हैं। कैसे करेंगे? तिल और अक्षत डाल करके सूर्य को अर्घ देंगे। जल में काले तिल के दो चार दाने, एक चुटकी काला तिल, एक चुटकी अक्षत डाल करके सूर्य को अर्घ दें। इसके बाद शनिदेव के मंत्र का आपको अधिक से अधिक जप करना है। कम से कम 108 बार तो जपेंगे ही, नहीं तो और जपना चाहिए, और जप लीजिए। मंत्र होगा ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः। ओम प्राम प्रीम प्रौम सह शनैश्चराय नमः। इस मंत्र का 108 बार जप करना होगा।
घी, काला कंबल और लोहे के बर्तन जैसे तवा है, चिमटा है, कड़ाही है, इसका दान करना बहुत अच्छा होगा। और जब आप शनि को प्रबल करने के लिए मकर संक्रांति पर उपाय कर रहे हैं तो आप दिन में अनाज का सेवन नहीं करेंगे। शाम के समय आप खिचड़ी बना करके काले उड़द की दाल की बढ़िया सी खिचड़ी बनाइए, भगवान को भोग लगाइए और फिर संध्या काल में आप भोजन ग्रहण करेंगे। और अगर सूर्य को प्रबल करना है तो दिन में भोजन करेंगे, संध्या काल को भोजन नहीं करेंगे। तो कल का मौका एक बड़ा सुंदर सा मौका है और इस मौके का फायदा उठाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी जीवनचर्या में थोड़ा बदलाव कल के दिन कीजिएगा, स्नान कीजिएगा, मंत्रों का जप कीजिएगा और जो संभव हो वो दान कीजिएगा। कर्ज लेकर के या जबरदस्ती प्रेशर में आके दान मत कीजिएगा। किसी निर्धन व्यक्ति को दान करने से मकर संक्रांति पर ऐसा माना जाता है कि व्यक्ति के जीवन में संपन्नता आती है, इसलिए दान अवश्य कीजिएगा।